मन्चुपर उपस्तित, सन्मान्य वनकिया जी, आर्दर्णिय विजय कुमार जी, श्रीमान रामलाल जी, थावर्चन जी, दिल्ली प्रदेश भारतिय जन्ता पार्टी युनिट के अध्यक्स, श्री सती सुपाध्याई जी, पार्टी के महासत्चीव, श्री भुपेंद्र जी, उपस्तित सभी वरिष्ट नितागण, कारक्रता बंदू बगिनी, सबसे पहले तो पार्टी के स्थापना दिन पर मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, चाह अप्रेल उन्नी सो असी के दिन भारतिय जनता पार्टी की स्थापना हुई, और तब से हम पार्टी के स्थापना दिन को मनाते हैं, भारतिय जनता पार्टी का स्थापना दिन मनाने के वक्त हम सब के लिए बहुत जरूरी है मित्रो, कि हम थोड़ा पिछे चले जाएं और ये सोचे कि पार्टी की स्थापना क्यूं हुई थी ये पार्टी क्यूं अस्तितों में आई और पार्टी कैसे चली और पार्टी को आगे क्या करना हैं, अगर ये तीनों बातों को हम ठीक से समझ लेते हैं तो आज देश के रादनितिक परिद्रुश्व में जिस पार्टी की जो जिम्मेदारी है उसका निर्वहन करने में हमें बड़ी सरलता महसूस होगी और हम ठीक से हमारी जिम्मेदारों का निर्वहन कर पाएंगे भारतिय जन्ता पार्टी की रादनिति क्यात्रा दो हिस्सों में बटी हुई है जन्संग और बाद में भारतिय जन्ता पार्टी है बीच में एक छोटा सा कालखंड जन्ता पार्टी का भी आता है जिसमें जन्संग के सभी के सभी सदस्य जन्ता पार्टी के खिस्सा बने थे कुछ लोगों ने, मतलब 10-11 युवाओं ने सामा प्रसाज जी के नेत्रूतों में जनसंग की स्थापना की, वहां से लेकर, वो 10-11 युवाओं से लेकर, 10 करोड का परिवार हमारा आज बना है, ए यात्रा, मैं भरोसे से कहना चाहता हूं, ए यात्रा, दुनिया भर की रादन परितिक पार्टियों की यात्रा में सबसे रोमांचक और सबसे संगर्सपून यात्रा रही है, इसका मुझे आनन्द है में तो, क्योंकि मैं ऐसी पार्टि का सदस्य हूं, जिस पार्टि ने देश के भले के लिए, देश की समस्याओं के लिए, देश की समस्याओं के निव के सत्ता पर पहुँच कर आज उसके निवारण के लिए भी हम कारे रथ हुए हैं यह तीनों स्टेज सायद ही किसी पार्टी के भग्य में आए होंगे भारतिय जन्संग की स्थापना के वक्त देश में कजीब प्रकार का महोल था आजादी के तुरंत बाद देश कॉंग्रेस की नित्रूतों में आगे बढ़ रहा था और उस वक्त कुछ लोग देश के लिए जो लंबा सोथते थे ठीक से सोथ सकते थे उन्होंने देखा कि देश की नितियों की निव पास्चात विचार के आधार पर रखी जा रही हैं चाहे वो देश की विदेश निती हो आर्थिक निती हो अउध्योगिक निती हो कुरूशी निती हो या बहुत महतोपूर्ण सिक्षा निती हो इसकी निव पास्चात विचारों के आधार पर रखी जाती थी उसमें कहीं पर भी इस देश की माटि की सुगंद नहीं थी यह देश के मुल विचारों का स्थान नहीं था और उस वक्त वो मनिश्यों को लगा कि देश अगर इस लंबे समय तक इस रास्ते पर चला तो देश भटक जाएगा और देश अपने घंतवे स्थान पर नहीं पहुंच पाएगा देश को दुनिया में सनमान दिलाने का दुनिया का नेत्रूतों करने का सामर्थ होने के वो ठीक नहीं हो रहा है ठीक इस तरह से होना चाहिए ऐसा विचार मात्र रखने के लिए भारतिय जन्संग की स्थापना की थी उस वक्त किसी को मालूम नहीं था कि भारतिय जन्संग और बाद में भारतिय जन्ता पाटी कभी इस देश में पून बहुमत के साथ सत्ता में उस वक्त तो आसाय सिर्फ इतना था किस देश की नितियों को एक अलग विचार रख कर प्रभावित करें एक अलग सोच सोतने के लिए इस देश के मिडिया के सामने इस देश के लोगों के सामने इस देश के चिंतकों के सामने रखे और निती निर्धारक जो देश के बने हुए है उनके आत्मा को जागरूत करने का एक विनम्र प्रयास जन्संग के माध्यम से किया था उस वक्त किसी को मालूम नहीं था कि जन्संग और बाद में भारती जन्ता पार्टी की यात्रा को इतना यस मलीगा इतना सन्मान मिलेगा इतनी लोक स्विकृती मिलेगी मगर हमारे जो पुर्खे थे उस वक्ते हमारे जो नेता थे उन्होंने बहुत कड़ा परिश्रम किया हर चीज का छोटा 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 विचार करकर उनको मालूम नहीं था कि हम जो सिधान्त बना रहे हैं जो नित्या बना रहे हैं उस पर देश कभी चलेगा और नहीं चलेगा उसकी परवा करे बगर चिंतन करते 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 हर क्षेत्र में भारतिये जन्संग का एक निश्चीत विचारधारा बनाने का काम दिंदाल उपाद्याजी के नित्रूतों में हुआ और वो मन्थन वो चिंतन एकात्म मानववाद के रूप में दुनिया के सामने प्रस्तूत हुआ मित्रों पचास साल पहले बना हुआ है चिंतन आज भी इतना ही सामप्रत हैं मैं बड़े गवरों के साथ करना चाहता हूँ, एकात्म मानववाद का चिंतन सास्वत है, एटर्नल है, वो काल जई है, कभी काल बाहिया नहीं होने वाला है, मित्रो इस चिंतन के आधार पर न केवल हिंदुस्तान, न केवल भारत, पूरे देश का कल्यान करने की इक्षमता, एकात्म मानववाद के चिंतन के अंदर पड़ी है, और वो चिंतन हमारे मूर विचार का आधार है, और हमें गवरों होना चाहिए, कि हमें ऐसे चिंतन को लेके चलते हैं, जो देश की सिमाओ तक सिमित नहीं है, दुनिया के कल्यान अंतरिक सक तक की विचार करने वाला ये चिंतन हमारे काम का आधार बना है, और इसलिए दिरे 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 पचास साल में मित्रों हमें ये सफलता मिली है, मित्रों कोई भी पार्टी को अगर समदना है, पार्टी कैसी है इसका मुल्यांकन करना है, पार्टी कैसी है इसके बारे में एक मत बनाना है, तो तीन चीजे महत्वपून होती है पार्टी के सिद्धांत पार्टी के नेता और पार्टी के कारेकरम ये तीन चीजों के आधार पर ही पार्टी का मुल्यांकन किया जा सकता है और मैं मानता हूं कि जनसंग से भारतिय जनता पार्टी की आध तक की यात्रा 1951 से 2014 तक की यात्रा आध पूरे विश्व के सामने इस तीनों चीजों के लिए मुल्यांकन करने के लिए खुली पड़ी है और मुझे भरोसा है कि जब समय इस चीज़ का मुल्यांकन करेगा दुनिया भर की राद्नितिक पार्टियों में भारतिय जनता पार्टी को सर्वोच स्थान दिये बगर किसी के पास कोई विकल्प नहीं होगा मित्रो भारतिय जनता पार्टी सुध भारतिय चिंतन के आधार के पर अपने सिध्धान्त बनाने वाली पार्टी है सांस्कूर्टिक राष्टवाद एकात्म मानवाद का चिंतन और पंच निष्टाओ का भारतिय जन्ता पार्टी के स्थापना के समय हमने जो गोशना किया इसके आधार पर हमारी पार्टी चली और इसमें कहीं पर भी कोई छोटा विचार नहीं है यह हमारे सिधानतों के अगर अंदर कोई छोटा विचार नहीं है इस सिधानतों के अंदर देश के पूरे देश के समुचिक सर्वसमावेशक विकास का विचार रहा है देश के हर तपके पर समाज के हर व्यक्ति के लिए अन्तियोदय से लेकर समाज के सबसे बड़े व्यक्त और भारतिय जनता पार्टी के बीच में, विचारदारा के बीच में कोई अंतर, एक सेंटेंस में समझाने का प्रयास करने को मुझे कहेगा, तो मैं बड़ी सरलता से समझाने के लिए तैयार हूँ, कॉंग्रेस जब देश आजाद हुआ, तब कहती थी कि देश का नव निर्म होना चाहिए, जो पुराना है, वो काम का नहीं है, पुराना था, वो विफल रहा है, इसलिए उसको बदल डालिए और नया बनाईए, हम कहते थे, देश का पुनन निर्मान होना चाहिए, पुराना था, वो स्रेश्ट था, और स्रेश्ट को स्विकार करिए, और देश को आ भार्तिय जन्ता पार्टी ये सिध्धान्तों के अधार पर चलने वाली पार्टी है उसके बाद में जन्संग की स्थापना के बाद हमारे नेता जन्संग के विश्तार में लगे मैंने कहा पहले सिध्धान्तों से पार्टी का परिचे होता है बाद में नेता उसे पार्टी का परिचेव होता है मित्रो हम सब बहुत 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 किस्मत वाले कारे करता है जिसको एक ऐसा नेत्रूतों की परंपरा मिली है जिसके जीवन में त्याग ही त्याग था जिसके जीवन में त्याग के अलावे कुछ नहीं था मित्रो सामा प्रसाद मुकर जी और दिंदाल उपाध्याई जी ने अपने जानों का बलिदान दिया जीवन का बलिदान दिया उसके बाद में अटल जी, अडवानी जी, नाना जी, देशमुख, भाई, महावीर, त्यागी, सुंदर्सी, बंडारी, कुसाबाव, ठाक्रे, कैलाश्पती, मिस्त्र, जगानात, राव, जोसी, राजमाता, सिंद्या, हजारों, हजारों कारेकरताय से निकले जिनको अपने जीवन में और कुछ करने की ना सूधी ना भूती, पुरा जीवन पार्टी के लिए, पुरा जीवन विचार के लिए, पुरा जीवन देश के लिए समरपित किया, जीवन की खणखण और सरीर का कणकण इस देर पार्टी के लिए समरपित किया, इस विचार क बात करते हैं साद्गी की आज कुछ लोग बात करते हैं आमादमी होने की मैं उनको बताने चाहता हूँ कि हमारे पास तो ऐसा नेता थे जिनके जन्म से मृत्यु लेक तक कभी बैंक एकाउंट ही नहीं रहा हमारे पास ऐसा नेता थे जिनका जीवन में कभी घर नहीं बना कारले कोई ही घर बना कर चले जिनके जीवर में कोई परिवार नहीं रहा देश का परिवार ही उनका परिवार रहा पूरा जीवन में अच्छावर किया मगर मेरी पार्टी ने मेरे निताओं ने कभी इसका मार्केटिंग नहीं किया यह मार्केटिंग का विशाय नहीं है त्याग भुनाने की चीज नहीं है त्याग तप सिद्धी के आधार पर देश के सिद्धी के रूप में देश की समस्याओं के निवारण का एक व्यसस्वी मार्ग है त्याग भुनाने की चीज नहीं और ना भारतिय जंता पार्टी के कारेकरता ने कभी त्याग को भुनाने की दुरूस्टता करनी चाहिए गल्दी करनी चाहिए यह हमारे नेताओं ने हमें सिखाए इस प्रकार क्या नेतुत्व ओजस्वी नेतुत्व समर्पित नेतुत्व सादगी पूर्ण नेतुत्व विचारवान नेतुत्व चिंतन कर सके ऐसा नेतुत्व देश की साहदी किसी एक पार्टी में होगा जो भारतिय जंता पार्टी को मिला है और हम सब मित्रों हम सब बहुत भाग्यवान है कि इस प्रकार का नित्रूतों हमें मिला है सामा प्रजाद जी से लेकर नरेंद्र मोदी तक और दीन्दाल जी से लेकर आध देश भर में फैले हजारों प्रचारों को तक जिन लोगों ने अपने जीवन का अधिश्टान तब को बनाया है ऐसा नित्रूतों भारतिय जन्ता पार्टी को मिला है मित्रो सिद्धानतों के बारे में ये पार्टी सर्वस्रेष्ट पार्टी रही नित्रूतों के बारे में ये पार्टी सर्वस्रेष्ट पार्टी रही और पार्टी की स्थापना से हाथ तक आप कारेक्रम देखें इस पार्टी के एक भी कारेक्रम पार्टी के नेता के महिमा मंदलन का कारेक्रम नहीं है एक भी कारेक्रम पार्टी के महिमा मंदलन का कारेक्रम नहीं है एक भी कारेक्रम पार्टी के विस्तार का कारेक्रम नहीं है हरेक कारेक्रम की नीव, हरेक कारेक्रम की सोच सुद्ध रुप से राष्टवाद पर अधारीच सोच रही है मैंने देखी है पार्टिया जो कारेक्रमों की रतना करती है अपने नेताओं का महिमा मंदन करने के लिए मैंने देखी है ऐसी पार्टिया जो कारेक्रमों की रतना करती है अपने काम का विश्तार करने के लिए मैंने देखी है ऐसी पाटिया जो कारेक्रम की रतना करती है सत्ता को पाने के लिए भारतिय जंसंग से लेकर भारतिय जंता पाटिय ने जितने भी अंदोलन की ये मित्रो आप याद करिए कच्छ बचाने का अंदोलन गोवा का सत्याग्र कस्मिर बचाने का अंदोलन दारा 370 के खिलाप अंदोलन गव हत्याप पर प्रतिबन करने के लिए अंदोलन कॉमन सिविल कोड के लिए अंदोलन इमर्जन्सी के खिलाप का अंदोलन कास्मीर के अंदर लाल चौक में जंडा फेराने का आंदोलन हरे एक आंदोलन की निव सुद्धर रुप से राष्टवाद को प्रवल बनाने के लिए थी राष्टवाद को मजबूत बनाने के थी जिस पार्टी पूरे विश्व के कल्यान के सिधान्दों के आदार पर चलती हो जिस पार्टी के नेता समर्पन त्याग और सादगी के आदार पर अपना जीवन जीते हो और जिस पार्टी के कारेकरम राष्टवाद के सिधान्द पर बने हुए होते हो वो पार्टी को कोई प पराजीत नहीं कर सकता है। एक दो पार्टियां ऐसी है जिन्होंने अपना आंत्रिक लोकतंत्रा समाल कर रखा है आज इस पार्टी में ऐसी स्वतंत्रता है कि गुज्रात के किसी एक बूत पर बूत के मंत्री नाते काम करने वाले एक सामन्य कारक्रता इस पार्टी का राष्टी अत्यक्स बन सकता है और इस पार्टी में ऐसी स्वतंद्रता है कि कोई बड़े गराने में जन्मलिये बगर कोई राधनितिक प्रुष्ट भूमी के बगर चाय बेचने वाला आम आदमी आएक बच्चा इस देश का प्रधान मं सकता है और मैं मानता हूँ यह विशिष्ट दा आज भारतिय जन्ता पार्टी के अलावे देश की कोई पार्टी में नहीं कोई पार्टी में नहीं और इसका हमें गवरा होना चाहिए भारतिय जन्ता पार्टी के हम कारेकता एक ऐसी परंपरा के वाहक है जो नेताओं को लो मौका देने का प्लेटफॉम है, ऐसी पार्टी के हम कारे करता है मित्रों, और मैं मानता हूँ कि इस बार भारतिय जनता पार्टी के कारे करता हो कि अनेक गुना जिम्मेदारी बड़ी, देश में बारा जगर पर भारतिय जनता पार्टी की राज्ये सरकारे हैं, और केंद्र म पूर्ण बहुमत वाली भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार स्रीमान नरेंद्र मोदी के नेत्रूतों में चल रही है और इसलिए हम विपक्स में से थे उससे ज़्यादा जिम्मेदारी आज हमारी है देश की घरिबी के सामने लड़े करने की जिम्मेदारी अज भारतिय जन्ता पार्टी के है देश का किसान को संपन करने की जिम्मेदारी भारतिय जन्ता पार्टी के है देश के मद्दुर को अपना जीवन ग्यापन सरलता से कर सके ऐसी व्योस्ता बनाने की जिम्मेदारी भारतिय जन्ता पार्टी के है देश की सिमाओ को सुरक्सित करने की जिम्मेद भारतिय जन्ता पार्टी की है देश को समरुद बनाने की जिम्मेदारी भारतिय जन्ता पार्टी की है देश को संस्कृत बनाने की जिम्मेदारी भारतिय जन्ता पार्टी की है देश को सिक्सित बनाने की जिम्मेदारी भी भारतिय जन्ता पार्टी की है जब भारतिय जन्ता पाटिप को इस देश की जन्ता ने इतनी आसा और अकंगशाओं के साथ जिम्मेदारी दी है तब हम सब का दाहित्व है कि हम अपने आपको इस जिम्मेदारी के लिए तैयार करें दो और उसके लिए हमारे पुर्वजों ने हमारी अगली पीडी ने जो परिश्रम किया है उस पाटि किसी को प्रधान मंत्री बनाने के लिए नहीं बनी थी यह पाटि इस राष्ट को इस देश को इस भारत माता को विश्वगुरु के स्थान पर बिठाने के लिए बनी थी और संगस करते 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 विश्वगुरु के स्थान पर बिठाने का काम करने का जिम्मा आज हमारी पीडी पर आ गया है हमने बहुत सभा के हम सब सो बहुत सभा के सली मेत्रो देश के लिए जो जान देते हैं न उसकी कोई कम किमत नहीं होती मगर मैं मानता हूँ देश के लिए जो सहीद हुए है उनसे भी ज़्यादा कठिन सहीद हो न अपने आप में बहुत बड़ी बात है मगर उसकी से भी ज़्यादा कठिन चीज है देश के लिए जीना और वो जीने की जिम्मेदारी हमारे सर पर आई आजादी दिलाने के लिए भगत सिंग से लेकर अनेक अनेक लोग अपनी व्यास्ता में सहीद हुए उससे भी ज़्यादा कठिन काम है पूरा जीवन देश के लिए जीना और वो जिम्मेदारी अज हमारे सामने आई है मित्रो नरेंद्र भाई के नित्रूतों के में ये देश में भारती जिनता पार्टी की सरकार बहुत अच्छे से काम करी है देश की हर समस्या का समधान लाने का प्रयास करी है मतों के पीछे दोडने के बगर कठो रास्ते पे चलकर लंबे रास्ते पे चलकर देश को एक लंबे समय पर विश्व के अंदर नेत्रूतों करने के सान पर बिठाने का काम ये नरेंद्रमोदी सरकार करी है और उस वक्त हम सब की जिम्मेदारी है देश बर के कारेकरताओं की जिम्मेदारी है कि इस बात के हम वाहक बने इस बात को लेकर लोगों के बीच में जाए इस बात को लेकर जन्ता के बीच में जाए हमारे विचार के विरोधी और कुछ मिडिया के लोग अगर भ्रान्ती फिलाते हैं तो ब्रहमों का निरसन करने की जिम्मेदारी भारतिये जनता पार्टी के हम सबी कारे करताओ की है जनता को सच बात बताने की जिम्मेदारी हम सब भारतिय जनता पार्टी के कारे करता होगी मित्रो नरेंदर भाई ने बहुत तरीके से अच्छे प्लानिंग से देश के अंदर विकास का एक नया यूग सुरू किया है और मुझे भरोसा है कि नरेंदर भाई के नित्रूत में हम जब दूबारे मेंडेट लेने के लिए जाएंगे तब इससे अधीक सीड पाकर एक और मद्बूत सरकार बनाकर जनादेश प्राप्त करकर आएंगे मगर भारतिय जनता पार्टी का कार्य करता मित्रो केरियर ओरिंटेड सोच न रखे कार्य की सोच रखे पद की जगए पार्टी का विचार करे अपने आप की जगए देश का और पार्टी का विचार करे प्रसिद्धी और पद ए दोनों तो परिश्रम के पीछे पीछे आते है एक बार परिस्रम करने में हम भorusा जता दे प्रसीद्धि और बद दोनों आपके पीछे अपने आ आप आ है इसकी आखंसा करने की जरूरत नहीं है परिश्रम करने की दरूरत है मित्रो नरेंदर भाई के नेटुत हो के अंदर देश की सरकार दुनिया में भारत का स्थान मदबूत जगवकप पर पहुँचाने का काम कर चुकी है देश के गरीबों के लिए, देश के किसानों के लिए, देश के मद्दूरों के लिए देश के वंचितों के लिए अने एक वीद योदनाई लेकर हम आए हैं देश की सिमाओं को सुरक्षित करने का काम, एक सुरुधरड विदेश दिदी देने का काम एक भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने कर दिया है। है कि हम इस पार्टी के काम को, हम इस विचार के काम को और सरकार के काम को लोगों के बीच में लेकर जाए। कि सदस्य ये सुभेच्छक उसको कारेकरदा में परिवर्तित करने के लिए हमारे दो अभियान और आने हैं। एक संपर का भियान और एक प्रसिक्षन का भियान। मैं भरोसा करता हूँ कि आप सबने जीतना काम सदस्यता भियान के लिए किया है, जितनी मेहनत से किया है, जितनी निष्टा से किया है, उतनी ही निष्टा से आप आने वाले दिनों के में अंदर संपर्क अभ्यान और प्रसिक्षन अभ्यान का काम करेंगे नरेंदर भाई सरकार के अंदर बहुत अच्छे तरीके से सरकार की नितियों को बनाने का काम करेंगे उनकी पूरी टीम नरेंदर भाई के साथ लगकर देश की हर समस्या के निवारण के लिए अथक प्रयास करें है उस वक्त भारती के जनता पार्टी के हम सब कारेकरता संगठन के कारेकरता सरकार जो प्रयास करें है उसके पीछे रहे जनता में प्रयास को पहुँचाए और सरकार को सफल बनाने के लिए बिल्कुल एक जूट ह कर लग जाए ये मेरे सभी देश के कारेकरताओं को आज के दिन पर एक अपील है मित्रों आज जब हम पार्टी के 36 वे स्थापना दिन पर यहां पर एकत्रित है मैं जानता हूं कि इस पार्टी के लिए इस विचार के लिए कितने कितने लोगों ने त्याग दिया है बलिदान दिया है और इसके परिपाक स्वरूफी आज ये पार्टी यहां पर पहुंची है हमारी जिम्मेदारी है कि और 35 साल पर कोई पार्टी का राष्टी इद्यक्स यहां से भासन करे तब ये पैतिल स्काल्खा हमारा आने वाला काल्खन पीछे के 35 साल से काल्खन से ज्यादा य बैठे हैं वो सभी कारिकता अभी भी 20 साल 25 साल 30 साल तक पार्टी में कार काम करेंगे मेरी आप से रदय की रदय से भी नंती है एक अपील है कि हमारे जीवन को ऐसा बनाए कि जो पार्टी के 35 साल गए है उससे पार्टी के 35 साल और यसस्वी और उज्वल हो और हम त्याग म जीवन जीए और देश को अच्छा नेत्रूत देने का प्रयास करें यही मेरी आपको अपील है मित्रो नरेंदर भाई के नेत्रूत में यह देश दिन दूनी राद चोगनी प्रगती करता रहे और भारत माता को विश्वगुर के स्थान पर बिठाने में हम सब लोग सपल रह है नरेंदर भाई का नेत्रूत सपल रहे यही सुपकामनाओं के साथ मेरी बात समाप्त करता हूं बारत माता कीजें